हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे besan ka cheela. दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। दोस्तों, आप बेसन के चीले को ब्रेकफास्ट पर खा सकते हैं अगर आप पराठे से बोर हो चुके हैं। चलिए, besan ka cheela बनाने के लिए ये मैंने एक बाउल लिया है, इसमें एक कटोरी बेसन डालूंगी और इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। और अब हम मसाले डालेंगे। मसाले में मैंने आधा टीस्पून नमक लिया है और आधा टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला और थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा भी आप आधा टीस्पून ले सकते हैं। और अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, ऐसे ही हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। अभी मुझे बैटर गाढ़ा लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डालती हूँ। हमारा बैटर ना ज़्यादा पतला होना चाहिए ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। देखिए, जैसे मेरा बैटर हो रहा है ऐसे ही बैटर होना चाहिए। अब इसे मैं ढककर आधे घंटे के लिए रख देती हूँ ताकि हमारा बेसन अच्छे से फूल जाए। देखिए, हमारा बैटर तैयार है। अब हम गैस पे तवा रख देंगे और इसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ये मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। और जब ऑयल गर्म हो जाए तो हम कलछुन की हेल्प से इसमें besan ka cheela डालेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे। देखिए, कलछुन से डालने के बाद इसे ऐसे फैला देंगे और धीरे-धीरे साइड में भी डालते जाएंगे। देखिए, ये फैल चुका है। अब ये एक साइड से सिक चुका है। अब इसे मैं पलटे से पलट लेती हूँ और दूसरी साइड इसकी सेक लेती हूँ। अब इसमें थोड़ा सा मैं और ऑयल डाल देती हूँ ताकि हमारा चिल्ला आप अच्छे से सिक जाए। और पलटे से इसे हल्का हल्का दबाते हुए मैं इसे घुमा देती हूँ। देखिए, हमारा चिल्ला बनकर तैयार है। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब ऐसे ही हम दूसरा चिल्ला भी डाल देंगे। ऐसे ही कलछुन से डालते जाइए। देखिए, हमारा दूसरा चिल्ला भी बनकर तैयार है। आपको जैसा कलर चाहिए वैसा रखिए। अगर डार्क गोल्डन कलर चाहिए डार्क रखिए, लाइट चाहिए तो लाइट रखिए। अब मैं इसे टमाटो सॉस के साथ सर्व कर लेती हूँ। आप चाहे तो लाल चटनी या हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। दोस्तों, मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए।